Hello friends, welcome to my channel. आज हम आलू मटर की सब्ज़ी बनाएँगे। तो मैंने यहाँ पर 200 ग्राम मटर और दो मीडियम साइज़ के आलू को कट कर लिया है। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इसे हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो इन्हें मिक्सर में पीस सकते हो। टमाटर को हमने ग्रेट कर लिया है, मैंने छिलका नहीं लिया है इसमें। कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। कुछ सेकंड के लिए इसे हम भून लेते हैं। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज डालेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। बहुत बढ़िया बनती है ये सब्ज़ी, तो वीडियो आप एंड तक देखिए। अब डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। पेस्ट को प्याज के साथ फ्राई करेंगे। देखिए प्याज का कलर चेंज हुआ है। अब इसमें हम डालेंगे ग्रेट किया हुआ टमाटर। टमाटर को हमें अच्छे से मिक्स करना है। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। साइड से ऑयल छूटने तक इसे हम पकाएँगे। देखिए टमाटर और आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं और साइड से ऑयल भी छूटने लगा है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हरा धनिया और आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच गरम मसाला। मसालों को हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच किचन किंग मसाला। किचन किंग मसाले से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है, तो ये ज़रूर डालिए। मसालों को हम कुछ सेकंड तक भून लेंगे। अब इसमें हम एक कप गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी डालने से मसालों का स्वाद बना रहता है। इसे हम ढक के एक मिनट तक पकाएँगे। एक मिनट के बाद ढक्कन हटा देते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है मसालों की। अब इसमें हम ऐड करेंगे मटर और आलू। मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर लिया है। अगर आप फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल करने वाले हो तो पहले आलू डालिए और उसे पाँच मिनट तक पकाइए, उसके बाद मटर डालिए। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। छः सात मिनट ढक्कन रख के इसे हमें पकाना है। सात मिनट के बाद ढक्कन हटा देते हैं। अब इसमें एक चम्मच बेसन का घोल डालेंगे। इसे हम सब्जी में मिला देते हैं। फ्रेंड्स, आप ये आलू मटर की सब्ज़ी ज़रूर बनाइए और आपको रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। अब इसमें जाएगा एक चम्मच घी। घी डालने के बाद सब्जी को हम ढक्कन रख के दो मिनट तक पकाएँगे।
दो मिनट के बाद देख लेते हैं, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया। धनिया को अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, हमारी डिलीशियस सब्जी बनके तैयार है। अब इसे हम प्लेट में निकालेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।